जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, नववर्ष की शुरुआत हो चुकी है और इस वीडियो में हम आपको नववर्ष के 2020 के जनवरी माह के पहले सप्ताह के धनु राशिफल के बारे में बताने वाले हैं कि इस नववर्ष का ये पहला सप्ताह आपके लिए किस तरह से खास बना हुआ है, कौन से योग बन रहे हैं जो आपके लिए इस नए साल की शुरुआत को खास बना रहे हैं। तो सबसे पहले तो आप सभी को नववर्ष की फिर से हार्दिक शुभकामनाएँ। माता रानी आपकी सभी इच्छाओं को पूरा करे, जो भी आपकी इच्छा है वो सभी इच्छाएँ आपकी पूरी हों। अब आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और पास ही बने घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों, ये जो राशिफल है ये चंद्र पर आधारित है और इस सप्ताह में एक जनवरी से सात जनवरी तक चंद्रमा जो है वो कुंभ राशि से मिथुन तक जाने वाले हैं। यानी धनु राशि वाले लोगों के लिए ये सप्ताह बेहद खास होने वाला है। धनु राशि वाले लोगों के लिए तीसरे भाव से चंद्रमा चलेंगे और उनके षष्ठम भाव तक चंद्रमा जाएँगे, जिसकी स्थिति कितनी लाभदायक आपके लिए बनी हुई है, चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, एक तो वर्ष की शुरुआत से ही आपके लिए पंचग्रही योग बना हुआ है, जो कि आपके लिए जो विषम परिस्थितियाँ हैं उनसे आपको छुटकारा दिलाने वाला है। यदि आप इस समय किसी प्रतियोगिता में शामिल होना चाहते हैं, किसी प्रतियोगिता में शामिल हो रहे हैं, तो ये आपके लिए अच्छा समय होगा, क्योंकि चंद्रमा आपके तीसरे भाव में है। एक जनवरी को चंद्रमा तीसरे भाव में है और तीसरा भाव जो होता है वो पराक्रम का भाव होता है। पराक्रम के भाव और वाणी का भाव, ये आपके लिए यहाँ आपकी वाणी को बहुत मिठास से भर देगा। आपकी वाणी में एक प्रभाव होगा, शक्तिशाली वाणी आपकी यहाँ रहेगी और आपका जो पराक्रम है वो देखने लायक होगा। तो इस समय आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षा से जुड़ते हैं, सम्मिलित होते हैं, तो यहाँ आपके लिए सफलता का प्रतिशत बहुत अधिक बढ़ जाता है। तो अपने ये जो योग आपके लिए बने हुए हैं, इन योगों का पूर्ण लाभ आप उठाएँ ताकि बड़े से बड़ा कार्य और निर्णय आप तुरंत करें और सफलता की संभावना बहुत अधिक आपके लिए बने। इस समय आप नई सर्विस के लिए, यानी अगर आपके पास रोजगार नहीं है, आपके पास कोई नौकरी नहीं है, तो आप नौकरी के लिए आवेदन ज़रूर करें। इस समय किया गया आवेदन भी आपके लिए सफल रहेगा। तो ये बहुत ही अच्छा समय आपके लिए रहने वाला है।
इसके बाद दो दिसंबर, दो जनवरी से और चार जनवरी तक जो चंद्रमा है वो आपके चौथे भाव में रहेंगे और चौथे भाव में चंद्रमा की स्थिति ठीक ठाक बनी हुई है। बस तीन जनवरी को आपको थोड़ी सी सावधानी रखनी होगी। तो ये जो समय होगा ये आपके लिए काफ़ी अच्छा समय होगा। यहाँ ये जो है ये आपके लाभ का भाव है, तो लाभ होना तो आपको यहाँ निश्चित है, क्योंकि ये पूरा सप्ताह ही आपके लिए शानदार सप्ताह रहने वाला है। तो यहाँ आपके जो पराक्रम में वृद्धि है और जो सोच विचार से आप अपने कार्य करेंगे उन सभी कार्यों में आपको लाभ की प्राप्ति निश्चित तौर पर होगी। तो जैसा मैंने कहा तीन जनवरी को आपको थोड़ा संभल कर रहना है। तीन जनवरी को कोई ऐसी बात हो सकती है, किसी व्यक्ति से आपका वाद विवाद की स्थिति बन सकती है जिससे अपमानित होना पड़ सकता है। तो बस आपको थोड़ी सावधानी रखनी है कि आप किसी से भी वाद विवाद की स्थितियों में ना पड़े, तो आपके लिए ये पूरा सप्ताह बहुत ही हितकर साबित होने वाला है। आपको इस सप्ताह में काफ़ी सुकून मिलेगा। चार जनवरी तक काफ़ी सुकून की स्थिति आपके लिए रहेगी और कार्य का भार हालाँकि थोड़ा ज़्यादा रहेगा, कार्य आपके लिए अधिक रहेगा, लेकिन ये सप्ताह आपके लिए कई तरह के धन लाभ भी लेकर आया है। इस समय आपके लिए जो भी काम है, अगर आप सोच समझ कर किसी भी कार्य के लिए निर्णय लेते हैं, किसी योजना के लिए निर्णय लेते हैं, तो आपके लिए आपके कामों की सराहना होगी, आपके कामों से आपको लाभ की प्राप्ति होगी। इसके लिए आप एक कार्य करें, आप धार्मिक जगह पर कोई पीली वस्तु का दान कर दें। इस सप्ताह में कभी भी आप कर सकते हैं, जिसके लिए आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट आपको होगा। ये आपके व्यक्तित्व को निखारने वाला समय भी रह सकता है। आपके समाज में मान सम्मान में बढ़ोतरी होती हुई दिखाई देगी। आप जो भी कार्य करेंगे उस कार्य को आप पूरे खुले मन से करेंगे और अपने परफॉर्मेंस को आगे बढ़ाएँगे। आपको किसी सम्मानित व्यक्ति से मिलने का मौका भी इस पूरे सप्ताह में मिल सकता है और ये ऐसा होगा कि आप थोड़ी मेहनत से ही आपको बड़े फायदे होने शुरू हो जाएँगे। अपने जीवन साथी की मदद से आपको अपनी आर्थिक स्थिति में सुधार होता हुआ दिखाई देगा। यहाँ आपके जीवन साथी के लिए भी अच्छे योग बने हुए हैं, प्रॉफिट के योग बने हुए हैं, लाभदायक स्थितियाँ दिखाई दे रही हैं। इस सप्ताह में किसी समारोह में जाने का प्लान आप बना सकते हैं और वहाँ जाकर आपको काफ़ी अच्छा भी लगेगा। तो ये समय कई तरह से आपके लिए अनुकूल स्थितियाँ बनाने वाला है। इसके बाद जो चंद्रमा की स्थिति होगी वो चार जनवरी सुबह से आपके लिए वृषभ राशि में चंद्रमा जाएँगे और यहाँ छः जनवरी तक रहेंगे, क्योंकि पाँचवें भाव में चंद्रमा की स्थिति होगी। तो ये समय आपके लिए ऐसा रहेगा कि नौकरी पेशा जो लोग हैं उनको अपने कार्यस्थल पर कुछ थोड़ी बहुत चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन लापरवाही आपको बिल्कुल नहीं करनी है, क्योंकि लापरवाही आपके लिए भारी पड़ सकती है। लेकिन आपके जो आप प्रयास कर रहे हैं, अपने लक्ष्यों पर केंद्रित करते हुए लगातार प्रयास करते रहेंगे तो आपको निश्चित तौर पर कामयाबी मिलेगी। आपको अपने भाई बहनों के संबंधों में सुधार होता हुआ दिखाई देगा और वो आपको हर तरह से सहयोग करते हुए भी दिखाई देंगे।
तो ये समय बेहद अच्छा रहेगा। अगर आपकी माँ के साथ आपका कोई पुराना विवाद चल रहा था तो वो इस समय आपके लिए सुलझ जाएगा। आपको अपने पारिवारिक जीवन में सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे। माता के साथ अच्छे संबंध आपके लिए बनेंगे और आप दोनों एक दूसरे के सामने अपनी बातों को खुलकर रख पाने में भी सफल रहेंगे, जिसका सीधा असर आपके जीवन पर पड़ेगा। ये सप्ताह आपके लिए सुख सुविधा का आनंद मिलने वाला सप्ताह रहेगा। सुख सुविधा का आनंद लेते हुए आप दिखाई देंगे, जिसका सीधा असर आपके धन पर पड़ेगा। और एक बात का ध्यान रखना है कि बेवजह की खरीदारी ना करें, यानी अगर आप के लिए ज़रूरी है तो ही आप खरीदारी करें, बेवजह खरीदारी ना करें। पंचम भाव में जो चंद्रमा है वो आपके लिए अच्छे भाव में, इस भाव में अच्छे फलों की प्राप्ति कराएगा। प्रेम जीवन की बात करें तो ये समय आपके लिए अब बहुत अच्छा रहेगा। प्रेम जीवन में सुख की अनुभूति आप कर पाएंगे और साथ ही आपकी शिक्षा के लिए बहुत अच्छे परिणाम देने वाला ये समय होगा, क्योंकि यहाँ चंद्रमा बेहद मजबूत है। आप अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए अपनी पढ़ाई लिखाई में बहुत अच्छा प्रदर्शन करने वाले हैं। यदि आप शादीशुदा हैं तो आपको अपने दाम्पत्य जीवन से लाभ देखने को मिलेगा, क्योंकि आपकी संतान इस समय आपकी पढ़ाई लिखाई में बहुत अच्छा करेगी और इससे आपको उन पर गर्व होगा। तो ये जो समय है कई तरह की स्थितियां आपके लिए बना रहा है। चंद्रमा आखिरी दिनों में यानी 7 जनवरी को आपके छठे भाव में जाएगा, तो इस छठे भाव में चंद्रमा की स्थिति बहुत अच्छी नहीं कही जा सकती है। तो ये दिन आपके लिए थोड़ा सावधानी सावधानी भरा ज़रूर रह सकता है। तो यहाँ थोड़ी सावधानी ज़रूर रखनी होगी, खासतौर से अपने स्वास्थ्य को लेकर। स्वास्थ्य संबंधी कुछ दिक्कतें आपको आ सकती हैं। अगर आप हार्ट के पेशेंट हैं, बीपी का पेशेंट हैं आप, तो आपको सावधानी ज़रूर रखनी होगी। कुछ भी परेशानी होती है तो तुरंत आप चिकित्सक यानी डॉक्टर से सलाह लें, क्योंकि ये समय ऐसी बीमारियों के लिए ये अच्छा समय नहीं है, क्योंकि ठंड का प्रकोप भी बहुत ज़्यादा इस समय बढ़ा हुआ है। तो बचकर रहेंगे और समय पर आप डॉक्टर से संपर्क करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। लेकिन नौकरी करने वालों के लिए, व्यापारियों के लिए ये सप्ताह पूरा लाभ उठाने का सप्ताह रह सकता है, यानी पूरी सफलता दिलाने के लिए ये सप्ताह बहुत ही अच्छा रह सकता है। बेरोज़गार लोगों के लिए भी ये सप्ताह किसी वरदान से कम नहीं है। इसीलिए कहा कि ये जो सप्ताह है ये शानदार सप्ताह आपके लिए हो सकता है। तो बेरोज़गार लोगों के लिए, जिनके पास नौकरी नहीं है, उनके लिए ये सलाह ज़रूर है कि आप इस समय में नौकरी के लिए अप्लाई ज़रूर करें।
ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं या फिर जैसे भी आप आवेदन करना चाहें, अगर आपने सोच रखा है कि कहाँ आपको आवेदन करना है तो ज़रूर करें, क्योंकि ये जो पंचग्रही योग है ये आपके जीवन में अब बहुत अच्छा परिस्थिति लेकर आया है। जो विषम परिस्थितियाँ थी उनसे छुटकारा लेकर आया है। ऐसे योग बहुत कम बनते हैं जब पाँच या छः ग्रह एक साथ होते हैं, तो ये आपके लिए सफलता दिला सकते हैं। इसीलिए इस समय आप रोजगार के लिए अप्लाई ज़रूर करें। दुकान खोलना चाहते हैं तो ज़रूर खोलें, व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो नींव आप ज़रूर डाल दें, क्योंकि समय बहुत ही बेहतर है और ऐसा समय बहुत मुश्किल से आता है। तो इस समय का पूरा लाभ आपको उठाना है ताकि आप इस नए वर्ष की शुरुआत एक नए काम के साथ कर सकें और धन में लाभ के साथ कर सकें। तो दोस्तों, ये था 1 जनवरी से 7 जनवरी 2020 तक का धनु राशिफल। एक बार फिर से आप सभी को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। अगली वीडियो में मिलेंगे अगले राशिफल के साथ। तक हमारी इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर ज़रूर करें।